ओम शांति। 4 जून 2024 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे सुख धाम में जाने के लिए, अर्थात सुख धाम में ऊंच पद पाने के लिए पुण्य आत्मा बनने का पुरुषार्थ करना है। पुण्य आत्मा बनने के लिए आज जो बाबा ने डायरेक्शंस दी हैं उनको जीवन में धारण करना है। स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, बाबा की याद में रहना है। तो जो धारणाएं हैं जो पुण्य आत्मा अर्थात पवित्र बनने के लिए बताई, आज उनको स्मृति में रखना है। बाबा ने स्मृति दिलाई कि विकारों के कारण तुमने आदि मध्य अंत दुख पाया है, इसलिए पवित्र बनो। पहली डायरेक्शन ये है। दूसरी धारणा बाबा ने कहा कि तुम्हें विश्व की बादशाही मिलती है, ऐसे मिलती है जैसे माखन मिलता है, तो इसलिए तुम्हें दैवी गुण धारण करने हैं, गफलत नहीं करनी है। फिर बाबा ने तीसरा बताया कि किसी को दुख नहीं देना है, अर्थात बाबा का कहने का भाव है कि आत्मा भाई भाई समझना है, और जितना हम आत्मा भाई भाई समझ समझेंगे तो हमारे अंदर गंदे ख्यालात नहीं चलेंगे। ये पवित्रता की धारणा करने में मदद करेंगे। फिर बाबा ने कहा चावल मुट्ठी सफल कर अपना भाग्य बनाना है। और नेक्स्ट है सेवा करते समय निर्भयता का गुण, अर्थात निडर रहना है और अपनी विशाल बुद्धि रखनी है। बाबा ने कहा पुण्य आत्मा बनना है तो कोई भी पाप कर्म नहीं करना है, अर्थात नाम रूप में बुद्धि ना जाए, इस बात का अटेंशन रखना है। अपने ऊपर आप पे ही रहम करना है, अर्थात अगर जब हम ये धारणाएं अपने अंदर करेंगे तो इसी को कहेंगे अपने ऊपर रहम करना। दूसरा है स्वदर्शन चक्रधारी बनना। बाबा ने हमें सृष्टि चक्र का ज्ञान दिया है, स्मृति दिलाई है, तुम स्वदर्शन चक्रधारी बनकर चक्रवर्ती राजा बनते हो, अर्थात स्वयं का दर्शन करेंगे तो बुद्धि माया के चक्र से मुक्त हो जाएगी। बेहद की वृत्ति से जब हम सेवा करेंगे तो चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे। तो आज इसका चिंतन करना है कि आदि में एक धर्म था, उस समय पुण्य आत्माओं की दुनिया थी, कोई विकार नहीं था, कोई बीमारी नहीं थी, कोई दुख नहीं था। ये बादशाही हमारी 21 जन्म चलती है। तो जैसे ही मध्य में आते हैं तो रावण राज्य शुरू हो जाता है, भक्ति शुरू हो जाते हैं और विकार भी देह भान के कारण होते हैं, दुख भी होता है, तो अनेक धर्म हो जाते हैं। तो इस तरह जब पाप की अति हो जाती है तो अंत में बाबा आते हैं, हमें स्मृति दिलाते हैं कि तुम्हें 63 जन्म हो गए मुझसे बिछड़े हुए, अब तुम्हें सुख धाम को याद करना है। मैं तुम्हें एवर हेल्दी बनाने के लिए आया हूँ। बाप हमें डायरेक्शन देते हैं, अभी पवित्र बनो। जो सत्यनारायण की कथा मैं सुनाता हूँ उस सत्यनारायण की तुम कथा सुनो। इस तरह आज ये ज्ञान का मनन चिंतन करते रहना है। तो हम आदि में क्या थे वो संस्कार हमारे इमर्ज होंगे और बाप के संग से अनादि संस्कार भी इमर्ज होते जाएंगे। तो पवित्रता की धारणा होती जाएगी, हम पुण्य आत्मा बन जाएंगे। फिर वैराग्य को स्मृति में दिलाया कि इस शरीर से भी तुम्हें दिल नहीं लगानी है, क्योंकि इस शरीर को छोड़कर तुम्हें अब वापस घर जाना है। ये पुरानी दुनिया और पुराने संबंधों से भी ममत्व को मिटा देना है, क्योंकि बाबा ने कहा जो भी इस समय है वो सब दुख देने वाले ही हैं, तो उनमें नाम रूप में तुम्हें नहीं फंसना है। तो इसलिए बाबा ने उनसे भी वैराग्य दिलाया और स्मृति दिलाई, इस समय तुम स्टीमर में बैठे हो, तुम्हें उस पार जाना है, तो तुम्हें नई दुनिया को स्मृति में रखना है और पुरानी दुनिया से वैराग्य करना है। तो इस तरह जब हम नई दुनिया को स्मृति में रखेंगे तो अंदर खुशी होगी। तो वैराग्य रखने की भिन्न-भिन्न विधियां बताई। जब इस दुनिया से वैराग्य होगा, नई दुनिया में बुद्धि होगी, तो पवित्र संस्कार इमर्ज होंगे, बाबा की याद रहेगी। बाप को याद करने के लिए बाबा ने आज विशेष अटेंशन दिलवाया। पवित्र बनने के लिए बाप को याद करो, अंत काल में एक बाप के सिवाय कोई और याद ना आए। तो इस तरह सारा दिन बाबा के संबंधों से होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में रखेंगे। पिता के संबंध से बाप हमें बेहद का वर्षा देते हैं। टीचर बनकर के ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे हम भविष्य में चक्रवर्ती राजा बनते हैं, क्योंकि इस संगम पर हमारे टीचर ने हमें सृष्टि चक्र का राज बताया, बाप का परिचय मिला, चक्कर का परिचय मिला और हमें हमारे कर्मों का भी ज्ञान दिया, धर्मों का भी ज्ञान दिया। तो इस सारे ज्ञान का मनन चिंतन करते रहना है, क्योंकि इस पढ़ाई से ही हम भविष्य में ऊंच पद पाते हैं और सतगुरु आकर के हमें वैशाल्य से हमें शिवालय में लेकर के जाते हैं। तो ऐसे सतगुरु को याद करना है। तो बाप ऐसे सर्विसेबल बच्चे को और अच्छे पढ़ने वाले बच्चों को बहुत प्यार करते हैं। तो आज पवित्र बनने के लिए ये स्वमान रखना है। मैं तपस्वी मूर्त आत्मा भ्रिकुटी कुटिया में बैठकर बाबा के साथ लगन में मगन होकर अपने को सब बंधनों से मुक्त कर जीवन मुक्ति का अनुभव कर रही हूँ और अन्य आत्माओं को भी जीवन मुक्ति का अनुभव करा रही हूँ। ओम शांति।